स्टूडेंट, श्रीमती मोहरी देवी तापड़िया कन्या महाविद्यालय के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का फिर से स्वागत है। आज का जो अपना टॉपिक है वो है अपना होमोमॉर्फिज्म की जो कुछ इंपॉर्टेंट थ्योरम है उसके बारे में अपन आज के वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। पीछे के जो वीडियोस थे उसमें अपन होमोमॉर्फिज्म की डेफिनेशन, उसके कुछ इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स थे, उनकी कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ थी, उनकी कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस थी, उसके बारे में अपने डिस्कस किया था। आज जो अपन यहाँ पे डिस्कस करेंगे वो इसके कुछ थ्योरम्स है इंपॉर्टेंट, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो पहली जो इसकी थ्योरम है वो अपन देखेंगे समाकारिता की समाकारिता की प्रथम प्रमेय, समाकारिता की प्रथम प्रमेय। ठीक है, इसको अपन आज इसमें देखेंगे, अभी इसके प्रूफ को देखेंगे। पहले इसके स्टेटमेंट को देखते हैं। समाकारिता की प्रथम प्रमेय क्या बोलती है, तो उसमें अपना स्टेटमेंट रहता है यदि कोई फलन यदि कोई फलन एफ जी से जी डैश पर समाकारी समाकारी है तो है तो एफ की S T, kernel of F, F की एस टी जो है वो के है, तो के जो है वो नॉर्मल सब ग्रुप होगा किसका, जी का। ये अपने को यहाँ पे प्रथम प्रमेय के अंदर क्या करना है, प्रूफ करना है। पहली थ्योरम जो अपने होमोमॉर्फिज्म के बारे में है वो क्या है कि अपना जो कर्नेल है, किसी जो किसी भी फलन का जो कर्नेल है वो क्या है, नॉर्मल सब ग्रुप है किसका, जी का। क्योंकि अपन सभी जानते हैं कर्नेल के अंदर जो अपने एलिमेंट्स रहते हैं वो किसके रहते हैं, कर्नेल के अंदर एलिमेंट रहते हैं वो जी के रहते हैं, अपन सभी जानते हैं इस बात को। तो जी के एलिमेंट्स रहेंगे तो ऑब्वियसली पता है ये जो अपना सब ग्रुप होगा वो भी किसका होगा, अपना जी का ही होगा। अब इसके अंदर अपन इसको नॉर्मल सब ग्रुप प्रूफ करना है किसका, जी का। तो सबसे पहले नॉर्मल सब ग्रुप प्रूफ करने से पहले अपन के को, यानी जो इसका कर्नेल है एफ का, इसको अपन क्या प्रूफ करेंगे, जी का सब ग्रुप प्रूफ करेंगे। क्या प्रूफ करेंगे, जी का सब ग्रुप। तो इसको प्रूफ को अपन देखते हैं। ठीक है, माना माना फलन एफ, पहले तो जो गिवन होता है हमेशा थ्योरम में वही चीज को लिखा जाता है। फलन एफ जी से जी डैश पर समाकारी है तथा तथा फलन की अस्टि एफ की, फलन एफ की अस्टि यानी जो कर्नेल है वो है क्या, कर्नेल कैपिटल के है। फिर अपन लिखते हैं हमेशा सिद्ध करना है, सिद्ध करना है। तो सिद्ध करना है मैं क्या लिख, क्या प्रूफ करना है अपने को कि के जो है वो नॉर्मल सब ग्रुप है किसका, मेरा जी का। ये मुझे यहाँ पे प्रूफ करना है। तो नॉर्मल सब ग्रुप प्रूफ करने से पहले अपने को पहले के को अपने को जी का क्या क्या प्रूफ करना पड़ेगा, सब ग्रुप प्रूफ करना पड़ेगा। और सब ग्रुप प्रूफ करने के लिए मैंने आपको उसकी जो अपनी करेक्टर साइज प्रॉपर्टी बताई है कि A B belongs to H है, ठीक है, तो A B inverse belongs to भी क्या आ जाए, मेरा एच आ जाए, तो एच जो है वो नॉर्मल सब ग्रुप होता है जी का। ये करेक्टर साइज प्रॉपर्टी जब अपन ने सब ग्रुप के टॉपिक को डिस्कस किया था तब अपन ने यहाँ पर किया था। तो वही इस जो अपना है फॉर्मेट इसके अंदर रहना है, सब ग्रुप अपन इसी को इसी तरीके से क्या करेंगे, प्रूफ करेंगे। यानी के के अंदर जो अपने एलिमेंट्स होंगे वो किस तरीके से होंगे उसको अपन देख लेते हैं। यहाँ पे मुझे दो चीज़ें और माननी पड़ेगी, माननी नहीं है, ग्रुप के अंदर तत्समक जो होता है वो डिफाइन होता ही है, तो उसको भी अपन ले ले लेके चल लेते हैं। माना ई तथा ई डैश समूह है जी तथा जी डैश के आइडेंटिटी एलिमेंट तत्समक अवयव है। ये अपन ने क्या मान लिए, आइडेंटिटी एलिमेंट मान लिए। और कर्नेल जो डिफाइन होता है वो किस तरीके से होता है अपन सभी जानते हैं। कर्नेल के अंदर वो एलिमेंट्स आती हैं जिनकी जो इमेजेस होती है वो कैसी होती है, आई जी डैश का आइडेंटिटी एलिमेंट होती है, ठीक है। तो अगर अपन कर्नेल के के अगर अपन इसको फॉर्म में लिखना चाहें तो मैं क्या लिखूंगी, के जो है वो मेरा किस तरीके से डिफाइन होगा, x belongs to G, G के वो एलिमेंट्स जिनकी जो इमेज है वो क्या हो जाए, ई डैश आ जाए, जिनकी इमेज ई डैश के इक्वल आती है वो सभी क्या करेंगे, के के अंदर बिलोंग करेंगे। अब सबसे पहले मैं के को क्या प्रूफ करूंगी, यहाँ पे सब ग्रुप प्रूफ करूंगी। तो यहाँ पे मैं दो एलिमेंट मान लेती हूँ, x and y belongs to K, ठीक है। अगर मैं x और y के से लेके चल रही हूँ, ठीक है, और एक्स वाई इनवर्स भी अगर मेरा के में आ जाता है और के में जो एलिमेंट आ रहे हैं वो किसके आ रहे हैं, जी के है, तो के किसका नॉर्मल सब ग्रुप हो जाएगा, जी का नॉर्मल सब ग्रुप यहाँ पर, सॉरी जी का क्या हो जाएगा, सब ग्रुप रूप हो जाएगा। तो सबसे पहले इसको अपन क्या करेंगे, दिखाएंगे। अगर एक्स और वाई जो है वो दोनों इसको क्या कर रहे हैं, के में बिलोंग कर रहे हैं, इसका मतलब मैं क्या लिख सकती हूँ, ये लिख सकती हूँ कि F X equals to E dash और F Y equals to E dash लिख सकती हूँ ना। एक्स और वाई अगर के के एलिमेंट है तो के की जो के के एलिमेंट्स की इमेज जो है वो मेरी क्या रहती है, ई डैश रहती है। अब मुझे इसमें क्या करना है, एक्स और वाई की अपन इस तरीके से डिफाइन किया, अब मैं इनको कंबाइंडली डिफाइन करती हूँ। एक्स वाई इनवर्स को मुझे किस में दिखाना है, ई में दिखाना, सॉरी के में दिखाना है। तो एक्स वाई इनवर्स को के में दिखाने के लिए अगर अपना एफ एक्स वाई इनवर्स है वो भी क्या आ जाए मेरा ई डैश के बराबर आ जाए, तो मेरी ये जो होगा ये क्या होगा, सब ग्रुप प्रूफ होगा। तो मैं इसको जब खोल के लिखूंगी तो क्या आ जाएगा, F X F Y inverse, ठीक है। यही आप खोल के लिखेंगे तो इस तरीके से लिखेंगे, क्योंकि एफ जो है वो मेरा कैसा है यहाँ पे समाकारी है, तो मैं इसको खोल के यहाँ पर लिख सकती हूँ। तो यहाँ पे आपको कोष्टक में इसका रीज़न लिखना है, क्योंकि एफ जो है वो मेरा क्या है, समाकारी है। तो समाकारी है तो उसके ऑपरेशन को इस तरीके से अपन खोल के लिख सकते हैं। अब कल अपन ने थ्योरम के अंदर जब जब अपन इसकी प्रॉपर्टी को डिस्कस कर रहे थे तो उसके लिए एलिमेंट्स के बारे में अपन ने क्या पढ़ा था कि एफ ए का जो इनवर्स होता है वो किसके बराबर होता है, एफ ए के होल इनवर्स के बराबर होता है, होता है नहीं होता है। तो मैं इसको यहाँ पे यूज करूंगी, एफ एक्स मेरा एज it is रहेगा, ठीक है, और ये क्या आ जाएगा, एफ वाई का होल इनवर्स, ठीक है। अब आपको दिख रहा है एक्स और वाई जब इसके के के एलिमेंट है तो एफ एक्स इक्वल्स टू क्या आ रहा है मेरा, ई डैश आ रहा है, तो मैं यहाँ पे ई डैश लिख दूंगी और यहाँ क्या आएगा, ई डैश का इनवर्स। अपन सभी जानते हैं कि किसी भी आइडेंटिटी एलिमेंट का जो इनवर्स होता है वो खुद आइडेंटिटी एलिमेंट ही होता है। तो यहाँ पे मेरा क्या आ जाएगा, E dash star E dash, ठीक है। और ई डैश का जब मैं ई डैश से मल्टीप्लाई कराती हूँ, तत्समक अवयव क्या होते हैं, ऑलमोस्ट तत्समक अवयव वो होते हैं जिनका खुद का मल्टीप्लायर भी सेम होता है, किसी में जुड़ते हैं तो भी वो क्या रहते हैं, सेम एलिमेंट को रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पे मेरा क्या आ जाएगा, ई डैश आ जाएगा। तो मैं यहाँ से क्या लिख सकती हूँ, इसका मेरी क्या इमेज आ गई यहाँ पे, F X Y inverse, F X Y inverse तो क्या आ गया मेरा, ई डैश आ गया। और अगर X Y inverse equals to क्या आ गया, ई डैश आ गया, इसका मतलब एक्स वाई इनवर्स किसको बिलोंग करेगा, के में बिलोंग करेगा। जब X Y belongs to K है और एक्स वाई इनवर्स भी के में बिलोंग कर गया, इसका मतलब क्या हो गया, के मेरा सब ग्रुप हो गया किसका, जी का। तो मैं लिखूंगी X Y belongs to K, that is X Y inverse भी बिलोंग कर गया मेरा के में, तो के जो है वो जी का उपग्रुप या उपसमूह है होगा। अभी तो ये क्या प्रूफ हुआ है अपना, सब ग्रुप प्रूफ हुआ है ओनली, ठीक है। अब अपन इसको क्या प्रूफ करेंगे, नॉर्मल सब ग्रुप प्रूफ करेंगे। तो नॉर्मल सब ग्रुप की अपन जब पीछे की वीडियोस में अपन ने नॉर्मल सब ग्रुप की डेफिनेशन को देखा था तो उसके अंदर अपन ने देखा था कि इसकी जो पहली परिभाषा होती है उस परिभाषा का यूज़ अपन यहाँ पर करेंगे और उसके यूज़ से क्या निकालेंगे, इसको यहाँ पर नॉर्मल सब ग्रुप प्रूफ करेंगे। तो अपन सभी जानते हैं यहाँ पे एक एलिमेंट अपन उठाएंगे जी का, ठीक है, x belongs to जी और a belongs to के, ठीक है। कोई दो एलिमेंट उठाने हैं, के को नॉर्मल सब ग्रुप दिखाना है जी का, तो x उठाते हैं जी से, a उठाते हैं के से, ठीक है। और इनका जो फंक्शन होता है x ए एक्स इनवर्स, अगर इसकी इमेज, अगर ये जो है ये मेरा के में बिलोंग कर जाए then ये क्या हो जाएगा, इसका नॉर्मल सब ग्रुप प्रूफ हो जाएगा। तो मैं इसको यहाँ पे समाकारी होने से इसको तोड़ के लिख सकती हूँ, तो मेरा आ जाएगा F X F A, A belongs to K है, इसका मतलब F A is equals to क्या आएगा मेरा, ई डैश आएगा। क्योंकि अपन जानते हैं कर्नेल को जो कर्नेल के जो एलिमेंट्स होते हैं वो किस तरीके से डिफाइन करते हैं, उसके अंदर अपने आइडेंटिटी एलिमेंट आ जाए उस तरह से डिफाइन होते हैं। तो आगे अपन क्या लिखेंगे इसको, एफ एक्स एफ ए और एफ एक्स का होल एफ एक्स का इनवर्स, ठीक है। अब मैं इसको क्या लिख सकती हूँ यहाँ से, जब अपन इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, एफ एक्स तो मेरा एफ एक्स ही रहेगा क्योंकि एक्स जो एलिमेंट है वो जी से उठाए हैं, ठीक है, और जी कोई सिंपल सब ग्रुप है, कोई भी ऐसे यहाँ पे कर्नेल नहीं है, ठीक है। एफ ए is A अपन ने के से उठाया, F A is equals to E dash है, तो मैं यहाँ पे ई डैश पुट करूँगी। और यहाँ पे एफ एक्स इनवर्स के अंदर मैं क्या लिख सकती हूँ, एफ एक्स का होल इनवर्स, वो इसकी प्रॉपर्टी का यूज़ करेंगे, एफ ए इनवर्स है तो इसको क्या लिख सकते हैं, एफ ए का होल इनवर्स, ठीक है। इस प्रॉपर्टी का यूज़ किया मैंने। अब ई डैश का जब इससे मल्टीप्लाई होगा, यहाँ क्या बच गया, एफ एक्स और एफ एक्स का इनवर्स, ठीक है। एफ एक्स और एफ एक्स का इनवर्स जब मल्टीप्लाई होगा तो क्या आएगा, ई डैश ही आएगा। दो दोनों जो फंक्शन है ये जी डैश के अंदर बिलोंग करेंगे दोनों के दोनों, और जो जी डैश है उसका आइडेंटिटी एलिमेंट क्या माना था अपन ने, ई डैश माना था। तो F X A X inverse क्या आ गया मेरा, ई डैश आ गया, मतलब एक्स ए एक्स इनवर्स किस में बिलोंग कर गया, के में बिलोंग कर गया। और एक्स ए एक्स इनवर्स अगर के में बिलोंग कर गया, इसका मतलब है के क्या हो जाएगा मेरा, यहाँ पे पहले अपन ने इसको सब ग्रुप प्रूफ किया और अब ये कैसा हो जाएगा, नॉर्मल सब ग्रुप हो जाएगा। Then तब के जो है वो नॉर्मल सब ग्रुप होगा किसका, जी का। यही हमें इसके अंदर प्रूफ करना था, ठीक है। अब इसके अंदर एक अपनी और थ्योरम रहती है कुछ इंपॉर्टेंट, उसके बारे में भी अपन डिस्कस करेंगे। वह भी इसके कर्नेल के बारे में ही है। तो नेक्स्ट जो इसकी थ्योरम है उसको अपन यहाँ पर देखेंगे। यहाँ लिखेंगे किसी ग्रुप, किसी समूह है जी पर, जी से जी डैश पर परिभाषित परिभाषित समाकारिता सम, एक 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 समाकारिता समाकारिता एफ एक एक समाकारिता है, एक एक समाकारिता है यदि और केवल यदि, if and only if का आ गया, इसका मतलब इस थ्योरम को दोनों तरफ से प्रूफ है करना। यदि और केवल यदि, यदि और केवल यदि एफ की एस टी जो है, यानी ये मैं लिख सकती हूँ कर्नेल ऑफ एफ, तो किसके बराबर आ जाए, ई के बराबर। और ई क्या है यहाँ पे, जी का आइडेंटिटी एलिमेंट है, जहां ई है वो जी का तत्समक अवयव है। पहले थ्योरम के स्टेटमेंट को समझते हैं। थ्योरम का स्टेटमेंट क्या कह रहा है, अपन किसी समूह जी से जी डैश पे क्या करते हैं, एक समाकारिता एफ डिफाइन करते हैं। तब ये समाकारिता एफ जो है वो क्या होगी मेरी, एक एक समाकारिता। एक एक समाकारिता से सेंस क्या रहता है, अपना जो ये फंक्शन होगा एफ है ये कैसा होगा मेरे, एक एक ही होगा। एक एक समाकारिता होगा होगी यदि और केवल यदि कर्नेल ऑफ एफ, यानी इसकी एस टी के अंदर क्या हो, ये एक ही एलिमेंट हो ई, और वो भी ई क्या है यहाँ पे जी का क्या रहता है अपना तत्समक अवयव रहता है। तो इसको अपन प्रूफ स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अपन लेके चलेंगे कि एफ जो है वो मेरा क्या है, एक एक समाकारिता है, और अपने को प्रूफ करना है कि कर्नेल ऑफ एफ में क्या है, अपना ई रहता है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे लेके चलूंगी।
पहले जो दिया गया है उसको लिख लेते हैं। एफ जी से जी डैश पर परिभाषित समाकारिता है। अब एफ को अपन एक एक समाकारिता लेके चलेंगे और kernel of kernel of F को क्या प्रूफ करेंगे, ई के बराबर में प्रूफ करेंगे। तो मैं लेट करके चल लेती हूँ, माना एफ क्या है मेरी एक समाकारिता है, एक एक की समाकारिता। तब सिद्ध करना है, तो मुझे सिद्ध क्या करना है, kernel of F equals to ये मेरा क्या रहता है, ई के, यानी आइडेंटिटी एलिमेंट के इक्वल यहाँ पर है रहता है। ठीक है, अब मुझे इसको प्रूफ करना है तो मैं एक एक, एक एलिमेंट लेके चलती हूँ के में। मैंने यहाँ से एक एलिमेंट उठाया, let A belongs to K। जब मेरा के जो है वो ए को बिलोंग करेगा तो F A is equals to क्या आएगा, ई डैश आएगा। लिख सकती हूँ F A equals to E dash. कल की जो अपन ने प्रॉपर्टी देखी थी उसमें अपन ने क्या देखा था कि ई डैश जो है वो एफ ई के बराबर होता है। कल अपन ने दो प्रॉपर्टी डिस्कस की थी, एक इनवर्स के बारे में और एक तत्समक के बारे में। तो मैं यहाँ पे ई डैश को क्या है यहाँ पे किससे रिप्लेस कर सकती हूँ, एफ ई से रिप्लेस कर सकती हूँ। अब चूंकि अपना जो फंक्शन है वो कैसा है, एक एक ही समाकारिता है, जो अपना फलन यहाँ पे लेके चल रहे हैं वो अपन एक एक ही समाकारी लेके चल रहे हैं। और एक एक ही समाकारिता का रूल क्या होता है, अगर किसी कोई दो अपने जो पॉइंट्स हैं उनके अगर फंक्शन इक्वल है तो वो पॉइंट्स भी कैसे होते हैं, आपस में इक्वल ही होते हैं। तो यहाँ से मेरा क्या आ जाएगा, ए इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, ई आ जाएगा। ठीक है, ए इक्वल्स टू आने ई आने का मतलब क्या प्रूफ हो गया, kernel of F is equals to E. क्योंकि ए जो है वो अपन किसका एलिमेंट लेके चल रहे थे, कर्नेल का एलिमेंट लेके चल रहे थे, तो ये यहाँ पर प्रूफ हो गया। Then kernel of F is equals to, इसके अंदर क्या होगा, अपना जी का आइडेंटिटी एलिमेंट प्रेजेंट होगा। ठीक है, अब यहाँ पर अपन इसका कन्वर्सली इसका उल्टा प्रूफ करेंगे। कर्नेल ऑफ एफ में अपन एलिमेंट ई लेके चलेंगे और एफ को कैसा प्रूफ करेंगे, ए के की प्रूफ करेंगे। ठीक है, अब हमें लेट करके चलना है, माना कन्वर्सली इसको लिखते हैं विलोमतः, इसका उल्टा, इसका उल्टा भी तो प्रूफ करना होता है यदि और केवल यदि में। माना kernel of F is equals to E, ठीक है, जहां ई है वो जी का आइडेंटिटी एलिमेंट है, और अपने को प्रूफ करना है एफ ए के की समाकारी है। ए के की समाकारी अपने को प्रूफ करना है। Then अपनी एक कंडीशन रहती है, ये उनके फंक्शंस को इक्वल लेके चलना है और उन एलिमेंट्स को अपने को इक्वल दिखवाने होते हैं। तो मैं यहाँ पे ए और बी कोई दो एलिमेंट लेके चलती हूँ जी से, ठीक है, जिसके लिए मैंने लिख दिया F A equals to F B, ठीक है। अब जी मेरा क्या है, यहाँ पे ग्रुप है, तो इनके इनवर्स भी क्या होंगे, यहाँ पे प्रेजेंट होंगे। तो मैं दोनों तरफ क्या करती हूँ, F A F B inverse का क्या करवाती हूँ, ऑपरेट करवाती हूँ। एफ बी इनवर्स को मैंने क्या किया है, दोनों तरफ ऑपरेट करवाए, सॉरी इसके होल इनवर्स को। जब इसके इनवर्स को अपन ऑपरेट करवाते हैं तो ये क्या, ये तो क्या बन जाएगा, इनको अपन कल वाली प्रॉपर्टी से, जो कल अपन ने प्रॉपर्टी देखी थी उससे बी इनवर्स अपना अंदर आ जाएगा, ठीक है, और इसके अंदर क्या होगा, एफ बी, एफ बी और एफ बी का इनवर्स दोनों कंपोजिट होके क्या आ जाएंगे, अपना ई डैश ही आ जाएंगे, ठीक है। ई डैश आने का सेंस क्या हो गया, इन दोनों को जब अपन कंपोजिट करके लिखेंगे तो एफ ए बी इनवर्स बनेगा, F A B inverse equals to E dash, A B inverse equals to E dash आ गया, इसका मतलब ए बी इनवर्स जो होगा वो किसको बिलोंग करेगा, के को बिलोंग करेगा, करेगा कि नहीं करेगा, और के को बिलोंग करेगा, और के में अपना कौन सा एलिमेंट है, एक ही एलिमेंट है, वो कौन सा है, आइडेंटिटी एलिमेंट। तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगी, ए बी इनवर्स जो होगा वो किसके इक्वल हो जाएगा, ई के इक्वल हो जाएगा, क्योंकि कर्नेल ऑफ एफ के अंदर कौन सा एलिमेंट प्रेजेंट है, एक ही एलिमेंट प्रेजेंट है, वो कैसा है अपना ई। और जब अपन इसको सरल करेंगे, दोनों तरफ मैंने क्या किया, बी ऑपरेट करवा दिया, ठीक है, तो इधर तो ये क्या हो जाएगा, बी इनवर्स बी और ये ई, ई और बी को जब अपन मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आ जाता है अपना, बी आ जाता है, और बी इनवर्स बी क्या आ जाएगा, ई आ जाएगा। तो ए is equals to क्या आ गया, बी आके आ गया। तो अपना एफ जो होगा, अतः एफ जो होगा वो क्या होगा, ऐकिक समाकारी होगा।
F जो होगा वो क्या होगा, एक समाकारी होगा। तो ये थी अपनी कुछ इंपॉर्टेंट थ्योरम के बारे में डिस्कशन। होमोमॉर्फिज्म की कुछ इंपॉर्टेंट अपन ने थ्योरम को यहाँ पर डिस्कस किया है जो आपके एग्जाम्स के अंदर बहुत बार रिपीट होती है। आप इसको ध्यान से पढ़िएगा और कुछ नहीं समझ में आता तो मेरे साथ शेयर कीजिएगा। Thank you so much.